गुड इवनिंग बच्चों, आपका स्वागत है online classes by Raja sir. अब हम देखेंगे हीरोन्स फॉर्मूला का सेकंड पार्ट। अब इसमें सेकंड पार्ट में हमारा क्या है, isosceles triangle. Let A B C be an isosceles triangle such that. अब देखो इसमें हम देखेंगे ए बी बराबर ए सी बराबर एक्स, यानी ये जो हमारी ए बी है और ए सी है वो हमारी एक्स से डेनोट की गई है। हमें एक्स से एक्स की तरह से बताया गया है कि ये एक्स है, इन दोनों की साइड समान होती हैं दोनों तरफ। आइसोस्केल्स ट्रायंगल में ये दोनों भुजाएँ एक माप की होती हैं। And B C, B C को हम ए से दर्शाते हैं, तो बी सी हमारी यहाँ से यहाँ तक है। अब आ जाओ पेरीमीटर। पेरीमीटर का फॉर्मूला इसमें दिया गया है कि A B plus B C plus C A, जो आपने राइट ट्राइंगल में भी देखा था। और इसका सेकंड फॉर्मूला जो होता है वो होता है A plus two X. A plus two X कैसे? ए हमने बताया कि बी से लेकर सी तक ये हमारा क्या है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ए, और यहाँ से यहाँ तक एक्स है और यहाँ से यहाँ तक एक्स है, तो दो एक्सों का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कितना हो जाता है टू एक्स। ठीक है, अब आ जाओ आगे, दो एक्सों का प्लस करेंगे हम, मल्टीप्लाई नहीं प्लस करेंगे। अगर दो एक्सों को हम आपस में जोड़ेंगे तो हमारा हो जाता है टू एक्स। अब एरिया का फॉर्मूला, एरिया में क्या है, वन अपॉन टू ब्रैकेट में बेस मल्टीप्लाई हाइट। तो ये हमने राइट ट्रायंगल में भी देखा था कि हमारा बेस मल्टीप्लाई हाइट। अब इसको फॉर्म सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे वन अपॉन टू, अब इसके हिसाब से लिख लें हम, ए और एक्स के हिसाब से लिख लें कि हमारा ए बी और ए सी हमें एक्स से दर्शा दिया गया है, ए, ए, ए से बी तक एक्स है और ए से सी तक एक्स है, और बी सी हमें यहाँ से यहाँ तक ए दर्शा दिया गया है। तो हम इसके हिसाब से निकालेंगे तो वन अपॉन टू कोष्ठक में यानी ब्रैकेट में A multiply under root X square X square, ये एक्स ये एक्स, एक्स स्क्वायर हो गई दोनों। अब ए स्क्वायर यहाँ से यहाँ तक हमारा ए होता है अपॉन फोर, ये हमारा सेकंड फॉर्मूला है एरिया निकालने के लिए। सेकंड हम देखेंगे equilateral triangle. Let A B C be an equilateral triangle of such side A then. अब इसका देखें तो इसमें इक्विलेटरल ट्रायंगल में क्या होता है कि ये सारी भुजाएँ एक समान होती हैं। अगर ये तीन सेंटीमीटर है तो ये भी तीन ही सेंटीमीटर होगी और ये भी तीन ही सेंटीमीटर होगी। अगर ये पाँच मीटर है ये भी पाँच मीटर होगी और ये भी पाँच मीटर होगी। हाँ, पाँच सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर। अगर ये पाँच सेंटीमीटर है तो ये भी पाँच सेंटीमीटर होगी और ये भी पाँच सेंटीमीटर होगी। अब देखो फर्स्ट हमारा पेरीमीटर। पेरीमीटर में क्या होता है हमारा कि हमने बताया कि यहाँ से यहाँ तक दूरी चली गई, यहाँ से यहाँ तक चली गई, यहाँ से यहाँ तक, तो ये सब मिला के हमारा क्या हो जाता है पेरीमीटर। अब यहाँ से यहाँ तक ये सब भुजाएँ एक समान है, यहाँ से यहाँ तक पाँच है तो यहाँ से यहाँ तक भी पाँच होगा, यहाँ से यहाँ तक भी पाँच होगा। तो हम बार बार A plus A plus A तो लिखेंगे नहीं, side plus side plus side तो लिखेंगे नहीं, तो इसके लिए हम सरल कर देते हैं थ्री मल्टीप्लाई साइड यानी थ्री मल्टीप्लाई ए। अब सेकंड हमारा आता है एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड नापा जाता है, एल्टीट्यूड होता है ये, एल्टीट्यूड का फॉर्मूला हमारा होता है अंडर रूट में थ्री अपॉन टू ए। अब एरिया, एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? एरिया बराबर अंडर रूट में three upon four A square, यानी अंडर रूट में three upon four side square. A हम साइड्स को दर्शाते हैं, साइड को ए बोलते हैं। अब आ जाओ पैरेललोग्राम। नेक्स्ट हमारा है parallelogram. Let A B C D be a parallelogram such that A B is equal to C D is equal to one. One A B और अपना सी डी वन नहीं, एल है, ये एल है। A B is equal to C D is equal to one, यानी ए बी जो है और सी डी जो है वो हम एल से दर्शाते हैं। एंड बी सी और ए डी, और जो हमारी बी सी है और ए डी है उसको हम बी से दर्शाते हैं। अब आज पेरीमीटर देखते हैं। तो पेरीमीटर में हमारा क्या है कि टू मल्टीप्लाई ब्रैकेट में A B plus B C. अब दूसरा फॉर्मूला यूज़ करें तो टू मल्टीप्लाई ब्रैकेट में एल प्लस बी। अब देखो ये जो फॉर्मूला है तो टू हमारा मल्टीप्लाई हो गया, लेंथ हम एल मतलब ये होगी और ब्रीथ हमारी ये होगी, ठीक है। अब आ जाओ area, area is equal to, area का फॉर्मूला क्या होता है? Area is equal to base multiply height. ये चीज़ समझ लो कि हाइट और ब्रीथ में क्या फ़र्क होता है। हाइट हमारी होती है ऊंचाई और ब्रीथ हमारी होती है चौड़ाई। चौड़ाई ये हो गई हमारी, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक हमारी चौड़ाई होती है, और एकदम सीधी जो होती है वो हमारी क्या होती है, ऊंचाई। यहाँ से यहाँ तक हमारी ऊंचाई हो गई, ठीक है। तो हाइट मतलब ऊंचाई होती है, तो हम इसका फॉर्मूला एरिया निकालेंगे। तो ए बी, ए बी हमारा क्या है, ए बी, ये हमारी क्या है, लेंथ है। Multiply D M, D M हमारी क्या हो गई, हाइट है, हाइट बताया था बराबर। अगर इसको दूसरे फॉर्मूला एक और है कि हम यहाँ से यहाँ तक तो हमारा क्या होता है, ये नीचे का एल होता है, और ये जो हमने सेकंड लाइन पूरी गई है हाइट की, उसको हम पी वन भी बोलते हैं, तो ये हमारा पी वन हो गया। अब आ जाओ तीसरा, एरिया का एक और फॉर्मूला है B C multiply A L. तो बी सी हमारा क्या है, B C multiply A L, ठीक है। तो इसमें हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि बी सी को तो हम बी से यहाँ डेनोट कर लेते हैं, ये भी है तो ये भी बी होगा, ब्रीथ है दोनों तरफ, और पी टू, पी टू ये होती है हमारी। अब एक और है लास्ट है हमारा रोम्बस।
If D one and D two are the length of the diagonals of a rhombus of each side A, then ये F I G seventeen point seventeen का सेवन का मतलब है, ये फिगर है सेवनटीन पॉइंट सेवन का सातवां फिगर है, ये सेवनटीन पॉइंट सेवन का सातवां फिगर है, ये सेवनटीन एक्सरसाइज का फिगर सेवन है ये, ये मतलब है एफ आई जी का। अब आ जाओ इधर देखते हैं पेरीमीटर। पेरीमीटर के लिए हम क्या करते हैं, फोर ए बराबर फोर मल्टीप्लाई साइड। इसमें हमारा रोम्बस में क्या होता है कि ये भी एक प्रकार का स्क्वायर की तरीके से होता है, क्योंकि इसकी चारों भुजाएँ सेम होती हैं, इसमें अलग-अलग भुजाएँ नहीं होती हैं, लेकिन ये बीच में से च-, कटा होता है दोनों तरफ से इसमें, तो ये हमारी साइड सब एक बराबर होती है। तो हमने पेरीमीटर तो हमें पता ही है, यहाँ से यहाँ तक चला, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, तो हमारा चली ये घूम के चली हुई दूरी पेरीमीटर कहलाती है, यानी परिमाप। तो इसका सॉल्यूशन करेंगे तो हम फोर मल्टीप्लाई ए यानी फोर मल्टीप्लाई साइड। अब सेकंड हमारा है एरिया। एरिया का निकालेंगे तो वन अपॉइंट टू ब्रैकेट में D one multiply D two. Area हमारा क्या है, ये जो अंदर का जो है वो हमारा एरिया है, तो one upon two D one हमारा क्या है, यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा डी वन है और यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा डी टू है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि यहाँ से लेके यहाँ तक डी वन बना सकते हो, यहाँ से लेके यहाँ तक डी टू बना सकते हो, कोई ज़रूरी नहीं है कि डी वन यही यही हो, ऐसे डी वन कर दो, ऐसे डी टू कर दो, ठीक है।